मेरे पहरे साथियों कोलकाता के रंजन जी ने अपने पत्रे में बहुत ही दिल्चस्प और बुनियादी सवाल पूछा है और साथी बहतरीन तरीके उसका जवाब भी देने की कोशिश की है वे लिखते हैं कि जब हम आत्मनिर्वर होने की बात करते हैं तो इसका हमारे लिए क्या आर्थ होता है इसी सवाल के जवाब में उन्होंने खुदी आगे लिखा है कि आत्मनिर्वर भारत भ्यान के बले एक गवर्मेंट पॉलिशी नहीं है बलकी एक नेशनल स्पिरिट है वो मानते हैं कि आत्म निर्भर होने का अर्थ है कि अपनी किस्वत का फैसला खुद करना यानि स्वयम अपने भाग्य का नियनता होना। वो पर गर्व होना। जब प्रतेग देश्वासी गर्व करता है, प्रतेग देश्वासी जुड़ता है, तो आत्मनिर भर भारत सिर्फ एक आर्थिक अभ्यान नह रहकर एक नेशनल स्पिरिट बन जाता है। जब सम्रुद्ध देशों में हम मैट्रो टेन के मेडी निंज्या कोचेज देखते हैं, जब दरजनों देशों तक मेडी निंज्या कोरोना वेक्सिन को पहुंचते ही देखते हैं, तो हमारा माथा और उंचा हो जाता है। और ऐसा ही नहीं है कि बड़ी-बड़ी चीजें ही भारत को आत्मनिर्भर बनाएगी। भारत में बने कपडे, भारत के टेलेंटेड कारीगरों द्वारा बनाया गया हेडिक्राप का सामान, भारत के इलेक्ट्रोनिक उपकरन, भारत के मोबाईल, हर खेत्र में हमें इस गवरों को बढ़ाना होगा। जब हम इसी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी सही मायने में आत्मनिर्भर बन पाएंगे। उन्होंने इस फैक्टरी में कायर करने के दोरान पूरी प्रक्रिया को बहुत बारिकी से समझा, लेकिन कोरोना के दोरान प्रमोजी को अपने घर वापिस लोटना पड़ा। आप जानते हैं लोटने के बाद प्रमोजी ने क्या किया? उन्होंने खुद LED बल्ब बनाने के छोटी सी यूनिटी शुरू कर दी. उन्होंने अपने खेत्रे के कुछ इवाओं को साथ लिया और कुछी महिनों में फैक्टरी वरकर से लेकर फैक्टरी ओनर बनने तक का सफर पूरा कर दिया। वह भी अपने ही घर में रहते हुए एक और उदारन है यूपी के गड मुक्तेश्वर का। गड मुक्तेश्वर से स्रिमान संतोष जी ने लिखा है कि कैसे कोरोना काल में उन्होंने आपदा को अवसर में बढ़ला। संतोष जी के पूर्खे शांदार कारिगर थे चटाई बनाने का काम करते थे। कोरोना के समय जब बाकी काम रुके तो इन लोगों ने बड़ी उर्जाव और उत्सा के साथ चटाई बनाना शुरू किया। जल ही उन्हें न केवल उत्तपदेश बलकि दूसरे राज्यों से भी चटाई के ओर्डर मिलने शुरू हो गए। संतोस जी ने यह भी बताया है। इस से इस खेत्र की सेंकडो साल पुरानी खुबसुरूत कला को भी एक नई ताकत मिली है। साथियों देश भर में से कई उदारण हैं जहां लोग आत्म निर्भर्थ भारत भ्यान में इसी तरह अपना योगदान दे रहे हैं। आज यही एक भाव बन चुका है जो आम जनों के दिलों में प्रवाहित हो रहा है।